नमस्कार दोस्तों, Puja Shaktti channel में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। जय माता दी दोस्तों। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे उसके लिए मेरे पास काफ़ी सवाल आए थे, क्योंकि janmashtami का शुभ अवसर आने वाला है। तो बहुत से भाई बहन ये जानना चाहते थे कि लड्डू गोपाल की सेवा वो लेना चाहते हैं या उनके घर में काफ़ी समय से लड्डू गोपाल हैं परंतु वो सेवा जो है नहीं कर पाते हैं, तो उसके लिए हमें क्या करना चाहिए। सर्वप्रथम तो मैं आपको बता दूं कि लड्डू गोपाल जिस घर में प्रवेश करते हैं वो उन्हीं का घर होता है। ये आप ये ना समझें कि आप उन्हें लेकर आए हैं, उन्होंने खुद आपके घर को चुना है, आपके घर में प्रवेश किया है। तो सर्वप्रथम तो आप सभी को ये बात समझनी बहुत ही आवश्यक है। आप कई बार देखेंगे कि आप काफ़ी समय से सोच रहे होंगे कि हमें सेवा लेनी है या हमें लड्डू गोपाल को घर में लाना है, परंतु आप ला ही नहीं पाएंगे। और कई बार ऐसा होता है कि आपको कहीं से उपहार स्वरूप मिल जाएंगे, या आपको जो है जब आपका विवाह होता है जब आपको मिल जाते हैं, या कई बार आपको कोई आप खरीदने जाते हैं सामान कुछ और और आप लड्डू गोपाल का खरीद कर ले आते हैं। तो ये सब चीज़ों को आपको समझना बहुत ज़रूरी, क्योंकि जब भगवान आपके घर पर आना चाहते हैं तो आपके पिछले कर्मों के कारण ही आप जो है इस जन्म में लड्डू गोपाल की सेवा अपने घर में कर रहे हैं या आप उन्हें जो है पूज रहे हैं। अब कई भ्रांतियां हैं कि लड्डू गोपाल की सेवा जब हम करते हैं तो हमें बहुत तामझाम करने होते हैं। नहीं, बिल्कुल नहीं, आपको कोई तामझाम नहीं करना होता है। केवल आपके मन के भाव सच्चे होने चाहिए। आप सिर्फ इतना सोचें कि आपके घर में कोई नन्हा शिशु आया है। केवल आप इन बातों को स-, अगर आपने एक बार सोच लिया तो आपको कभी लड्डू गोपाल की सेवा में कोई नियम नहीं लगेगा, कोई पालन नहीं लगेगा। सेवा जो होती है, हम वो शब्द यूज़ कर लेते हैं कि हमें लड्डू गोपाल की सेवा करनी है, परंतु वो सेवा नहीं होती है, वो होती है एक नन्हे शिशु की देखभाल। आपके घर में अगर कोई नन्हा शिशु जन्म लेता है तब आप क्या करते हैं, आप, अ, उसे समय पर, अ, कपड़े पहनाएंगे, उसे नहलाएंगे, उसे भोजन कराएंगे, उसका ध्यान रखेंगे कि उसे कहीं बुरी नज़र ना लग जाए, उसे कहीं हम बाहर घुमाने लेकर चलें, आज वो बहुत ज़्यादा परेशान हो गया है, या हम जहाँ भी जाते हैं अपने नन्हे शिशु को अपने साथ लेकर जाते हैं। तो केवल जो है यही भाव होना चाहिए आपका जब आप लड्डू गोपाल को अपने घर में लाते हैं। अब उनका नाम लड्डू गोपाल है, परंतु जब वो आपके घर में आते हैं तो आप समझ लीजिए वो आपके घर के पुत्र हैं, वो आपके, अ, यानी जब हम कहते हैं हमारे घर पुत्र का जन्म हुआ है तो ये हमारे ही सुपुत्र हैं, ये हमारा देखभाल करेंगे, ये हमारे जीवन में हमारे कष्टों को हरेंगे, हमारे बुढ़ापे में हमारा सहारा बनेंगे। वही भाव आप जो है लड्डू गोपाल के साथ रखिए। उनका कोई प्यारा सा नाम रखिए जो उनको देखते से ही आपके दिमाग में सबसे पहले जो नाम आ जाए।
उसी नाम से पुकारिए। मैं तो अपने लड्डू गोपाल को पता नहीं हज़ारों नाम से पुकारती हूँ, परंतु आपका जो देखते से ही उनको आपके दिल में जो भाव आ जाए, जो प्यार का नाम आपके मन से निकल आए, वही नाम आप रख दीजिए। पहला ये हो गया। अब आप जब उनको घर में लेकर आए हैं तो आप साइज़ का थोड़ा ध्यान रखिए कि साइज़ आपको कितना बड़ा लेना है, कितना छोटा लेना है, या आपके घर में किस साइज़ के लड्डू गोपाल हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, अब आपके घर में एक नन्हा शिशु है तो आप जो है जैसे आप सुबह उठे हैं तो आप अपने बालक को या कन्या को उठाएंगे, उसी प्रकार आप अपने लड्डू गोपाल को उठा दीजिए उनके बिस्तर से, थोड़ी सी प्यार से बातें कर लीजिए। फिर जो दूध घर में होता है, जब हम सुबह सुबह का टाइम होता है तो थोड़ा सा उनके बर्तन जो हैं कृपया अलग रखें। अब कृपया अलग ऐसा मैंने इसलिए बोला है क्योंकि कई बार जो है हम जाने अनजाने बाहर की कुछ चीज़ें खा लेते हैं, या हमारे घर में नॉन वेज होता है, या हम बाहर से कुछ खा कर आते हैं, तो जो लड्डू गोपाल होते हैं उनके छोटे-छोटे बर्तन आपको बाज़ार में बहुत आसानी से मिल जाएंगे। आप तांबे के ले स-, अ, तांबे के ले सकते हैं, पीतल के ले सकते हैं, चांदी के बर्तन ले सकते हैं, प्लास्टिक के भी बर्तन ले सकते हैं। आपकी जैसी श्रद्धा भाव हो, आपका जैसा उस समय पर जो आप, अ, कर सकते हैं, जो अवेलेबल हो आपके आसपास चीज़ें, वही करिए। इसके बाद आपको क्या करना है, गर्मी के समय पर क्योंकि हमें बहुत गर्मी लगती है तो लड्डू गोपाल को भी गर्मी लगती है क्योंकि वो शिशु हैं छोटे घर के, तो गर्मी के समय पर सूती वस्त्र और ठंड के समय पर ऊनी वस्त्र बाज़ार में बहुत आसानी से मिल जाते हैं, कोई आपको परेशानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं खुद अब ब-, अपने लड्डू गोपाल का लंगोट और जो कपड़े होते हैं वो मैं खुद ही बनाती हूँ, क्योंकि जहाँ हम रहते हैं वहाँ पर ये चीज़ें अवेलेबल नहीं हैं और जब हम ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं या हम मंगवाते हैं तो उसे आने में काफ़ी टाइम लग जाता है और वो कई बार चीज़ें जो हैं बहुत ख़राब आ जाती हैं। तो उनके स-, जो गर्मी के कपड़े हैं या सर्दी के कपड़े हैं या उनका लंगोट है, जो, अ, उनका जो बिस्तर वगैरह होता है वो मैं खुद ही तैयार करती हूँ अपने हाथों से, तो उसका भी एक अलग मज़ा होता है क्योंकि आप अपने बच्चे के लिए जो है कुछ बना रहे हैं, कुछ कर रहे हैं काम। अब काफ़ी एक ये सवाल आया था कि हम वर्किंग है या हम सेवा नहीं कर पाते हैं। आप सेवा, सबसे पहले तो मैं ये कहूँगी कि अगर आपके घर में लड्डू गोपाल का प्रवेश हो गया है तो वो साक्षात जागृत हैं आपके घर पर, क्योंकि केवल लड्डू गोपाल की ही एक ऐसी मूर्ति है जिसकी स्थापना या प्राण प्रतिष्ठा करने की किसी को आवश्यकता नहीं होती है। आप जैसे गणेश जी को लेकर आते हैं आप या कोई मूर्ति अपने घर में स्थापित करते हैं तो आपको जो है मंत्रों का उच्चारण करना तो प्राण प्रतिष्ठा की ज़रूरत होती है, परंतु लड्डू गोपाल जो है वो अपने आप में प्राण प्रतिष्ठित होते हैं। वो जब आपके घर में आते हैं तो वो जो है उनमें ऑलरेडी भावनाएं होती हैं, सिर्फ आपको अपने मन से उनको कनेक्ट करना है। और आपको जब आप वर्किंग होते हैं या आप बहुत ज़्यादा जैसे बिज़ी होते हैं, आज का समय बहुत बिज़ी है, तो मैं ये नहीं कहूँगी कि आप सारा दिन जो है पूजा पाठ में लगे रहें, सारा दिन जो है आप भोजन बनाने या इन कामों में लगे, नहीं।
आप केवल सुबह के समय हर कोई नहाकर पूजा करता है, तो जिस समय पर आप नहाएं पूजा करें उस समय पर आप केवल लड्डू गोपाल को उठा के स्नान करवा दीजिए, सुबह का नाश्ता दे दीजिए। नाश्ते में सुबह अगर आप कुछ बना सकते हैं तो ठीक है, नहीं बना सकते हैं तो बाज़ार में पार्ले जी के बिस्किट मिलते हैं, क्रीम के बिस्किट मिलते हैं, बहुत तरीके का नमकीन मिलता है, कम मिर्ची वाला नमकीन मिलता है, मीठे मिठाइयाँ मिलती हैं, फल मिलते हैं। आपको आजकल तो हर चीज़ मार्केट में अवेलेबल है। तो आप जो है लड जैसे हम घर में अपने लिए खुद के लिए भी लाते हैं चीज़ें, आप क्या करेंगे लड्डू गोपाल के लिए थोड़ा-थोड़ा जो नमकीन, मिठाई, बिस्किट होता है वो अलग रख देंगे, क्योंकि हम जो है कई बार उन चीज़ों को जूठा कर देते हैं। तो उनका एक अलग स्टोरेज बना लीजिए, एक अलग डब्बा बना लीजिए, जिसमें आप जैसे ही आप कुछ नया खरीद के लाते हैं तो उसे आप जो है उस बॉक्स में या उस जगह पर रख दीजिए। उसके बाद समय-समय पर आप लड्डू गोपाल को भोग लगाते रहिए। जो घर में रहते हैं उनके लिए नियम होता है सुबह का नाश्ता, दोपहर का खाना, शाम की चाय और चाय या दूध जो भी आप देते हैं लड्डू गोपाल को, और उसके बाद रात्रि का भोजन होता है। अगर आप वर्किंग हैं, सुबह से लेकर शाम तक घर के बाहर रहते हैं, तब ऐसी स्थिति में आप करेंगे सुबह का नाश्ता देंगे, लड्डू गोपाल को नहला कर जाएंगे, उनको उस समय पर नाश्ता करवा कर उनको अगर हो सके समय हो तो वापस से आप थोड़ा आराम करवा दीजिए, उनके झूले में बिठा दीजिए और उसके बाद उनके पास में एक गैया माता ज़रूर रखें और उनसे सदैव कहकर जाएं कि हम घर के बाहर जा रहे हैं, हम नौकरी पर जा रहे हैं या हम घर के बाहर जा रहे हैं और हम इस समय पर तक वापस आ जाएंगे। और उनके आसपास जो है थोड़ा-थोड़ा नाश्ता और जो थोड़ा-सा भोजन होता है वो रख कर चले जाइए। आप चिप्स के पैकेट ले सकते हैं, आप छोटे बिस्किट के पैकेट रख सकते हैं, आप कुछ भी जो आपकी श्रद्धा हो आप रख कर चले जाइए। और गैया माता दो से तीन रख दीजिए। अगर खिलौने होते हैं थोड़े बहुत खिलौने रख दीजिए आप उनके आसपास। पूरा दिन जो है व्यस्त रहे। शाम के समय जब आप आते हैं, आते से ही जैसे हम हमारे घर में बुज़ुर्गों को या बच्चों को कैसे लाड़ करते हैं कि हम आ गए हैं तो बच्चे खिलखिला जाते हैं, तो वैसे ही आते से प्रेम से उनकी तरफ देखिए, स्माइल करिए और आप अपने लिए आ, आने के बाद जो भी चाय नाश्ता कॉफ़ी करते हैं या जो भी आप करते हैं उसमें से थोड़ा सा लड्डू गोपाल को देकर प्यार भरी दो बातें कर लीजिए। समय नहीं है उनके पास बैठकर बातें करने का तो किचन में खड़े खड़े ही उनके नाम से पुकार के मन में ही पुकार लीजिए। भले अकेले रहते हैं तो ज़ोर से पुकारिए, अगर साथ आसपास कोई रहता है शर्म आती है तो मन में ही पुकार के उनको, जैसे हम अपने बेटे को आवाज़ लगाते हैं, अपनी बेटी को आवाज़ लगाते हैं या अपने जो प्रियजन है उनको आवाज़ लगाते हैं, अपने मम्मी पापा को आवाज़ लगाते हैं, वैसे आवाज़ लगा के कह दीजिए जो आपको बात करनी है आप मन ही मन कर लीजिए। परंतु इस चीज़ को ये ना देखें कि हम सेवा कैसे करेंगे, हम कैसे करेंगे। आप ये सोचिए आपके घर में एक नन्हा शिशु आया है, आपको बस उनकी पूजा भी नहीं कहूँगी मैं, आपका ये कर्म है, लड्डू गोपाल साक्षात आपके घर में आए हैं, यानी आपके पिछले कोई अच्छे कर्म होंगे जो आपको साक्षात भगवान की सेवा करने का मौका मिला है।
दूसरी बात, घर के घर से कहीं बाहर जाते हैं तो उनके लिए छोटी सी बास्केट बना लीजिए, उसमें छोटा सा गद्दा या जो भी होगा, इसके लिए मैं एक अलग वीडियो आप लोगों के लिए बना दूंगी कि हम जब जैसे यहाँ पर बीचेस बहुत अच्छे हैं, यहाँ पर पहाड़ियाँ बहुत अच्छी हैं, यहाँ पर बर्फ़ बहुत अच्छी गिरती है, तो जब हम उनको लेकर जाते हैं अपने साथ में तो हम कैसे लेकर जाते हैं, तो उसके लिए एक अलग मैं वीडियो आप सभी के लिए बना दूँगी। एक मैंने वीडियो बनाया था लंगोट को लेकर, क्योंकि यहाँ पर सिलाई मशीन की भी काफ़ी दिक्कत रहती है, तो बिना सिलाई मशीन के आप लंगोट कैसे बनाएं, तो बहुत छोटे-छोटे से नियम होते हैं। परंतु अगर आप इंडिया में रहते हैं, एशियन कंट्रीज़ में रहते हैं, तो वहाँ तो बहुत चीज़ें आपको आसपास ही मिल जाती हैं, तो आपको ज़्यादा दिक्कत करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। दूसरी बात, अब वो आपके घर के सदस्य हैं, यानी आपके पुत्र हैं, आपके जो भी आप उन्हें कहना चाहते हैं, अपना भाई कहना चाहते हैं, मेरे तो पुत्र हैं छोटे, मैंने उन्हें बेटा बनाया हुआ है अपना। तो आप जो है उनकी, अगर मैं कहती हूँ आपने अगर उनकी वन परसेंट भी सेवा या पूजा करी है, मन से उनको पूजा है, तो आप भूल जाइए, आपके परिवार वाले आपको भूल जाएं, आपके माता-पिता आपको भूल जाएं, आपके समाज के आपके दोस्त आपको भूल जाएं, परंतु आप पर कभी कोई विघ्न नहीं आएगा, आप पर कभी कोई समस्या नहीं आएगी। आप सदैव ही जो है हर, जैसे कहते हैं ना, हमारे ऊपर आशीर्वाद रक्षक होता है कोई, आप ये समझ लीजिए कि आपके सिर पर जो है बहुत बड़ा आशीर्वाद रहेगा। आपके ये जो सेवा है या ये जो आपके कर्म है, आपको बहुत ही आसानी से आपके जीवन में चमत्कार होते हुए आपको दिखाई देंगे, स्वप्न में दिखाई देंगे। आपको कोई बाधा आने वाली होगी तो उससे पहले आपको पता लग जाएगा। आपके आसपास का कोई भी व्यक्ति आपका कभी कोई बुरा नहीं कर पाएगा, कोई भी बुरा नहीं कर पाएगा, इतना ध्यान रखिए। चमत्कार ऐसे हैं कि मेरे जानकार के ही में, जानकारी में ही एक को जो है उन्हें बेबी चाहिए था, परंतु उनकी विवाह को बहुत टाइम हो गया था और वो काफ़ी परेशान थे। तब उन्होंने लड्डू गोपाल की सेवा ली थी और उन्हें जो है दो से ढाई साल शायद हुए थे और उन्हें बहुत ही सुंदर पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई थी। तो अब उनके घर में दो पुत्र हैं, क्योंकि कानू तो पहले से ही थे उनके घर में, वो बड़े पुत्र हैं और छोटे पुत्र जो उनके जो अभी आए हैं वो हैं। उसके बाद वो उनके साथ राखी बनाते हैं, दिवाली बनाते हैं। आप बारिश जब होती है घर के बाहर उन्हें लेकर जाइए। आप सिर्फ ये सोचिए कि आपके घर में पुत्र है। नौकरी करते हैं, जैसे मैंने बताया, सूखा नाश्ता ले लीजिए आप, जो बाज़ार से लाते हैं। आपको अगर बनाने में परेशानी होती है, समस्या है या समय नहीं है, मैं ये कहूँगी समय नहीं है तो, तो आप बाज़ार का सामान लेके माखन खरीद के ले आइए। माखन बहुत पसंद है उन्हें। आप उन्हें जो है सुबह के समय या शाम के समय माखन का भोग ज़रूर लगाइए। माखन का डब्बा पूरा मिल जाता है, घर में ही माखन बना सकते हैं। ये सेवा के समय पर ये मत सोचिएगा कि ये बहुत खर्चे का काम है या ऐसा है, देने वाला लड्डू गोपाल है। आप कुछ नहीं करेंगे, आप मन में भाव लाइए, सिर्फ प्रेम का भाव लाइए कि मुझे ये कार्य गोपाल के लिए करना है, गोपाला के लिए करना है, लड्डू के लिए करना है, कानू के लिए करना है, जो भी नाम से पुकारते हैं। व्यवस्था अपने आप होगी, धन के मार्ग अपने आप खुलेंगे, घर में सुख समृद्धि। और एक बात यह है कि आपके घर में से सदैव सदैव के लिए लड़ाई झगड़े खत्म हो जाएंगे। आपके घर में इतनी पॉजिटिव वाइब्रेशन आएगी कि हर कोई आपके घर में आने के लिए, मतलब जो भी आएगा प्रसन्नचित्त होकर जाएगा। आप खुद बहुत प्रसन्नता फील करेंगे। पति पत्नी के रिश्तों में बहुत अच्छे जो सुधार मैंने देखे हैं। यहाँ पर बच्चे जो है आपके बहुत काबिल बनते हैं, क्योंकि आपके घर में ऑलरेडी उन्हें आप बड़े बेटे के रूप में, छोटे बेटे के रूप में जब अपनाते हैं तो उन उन्हीं का फ़र्ज़ होता है आपके बच्चों को सही मार्ग दिखाना, सही रास्ता दिखाना। तो आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ अपने बेटे का ध्यान रखिए, अपने आप ही आपके जीवन की नैया ऐसे पार होगी कि मोक्ष की प्राप्ति के साथ साथ जीवन की सभी सुख सुविधाएं और भौतिक जो आनंद है आपको प्राप्त होने लगेगा। और एक सवाल अब मुझे लास्ट में एक सवाल और आया था कि जब आप अपने काम से बाहर जाते हैं, जैसे हम हमारी कंट्री से बाहर जाते हैं, तब कैसे उन्हें लेकर जाते हैं। तो देखिए, मेरे लड्डू गोपाल जो बहुत छोटे हैं तो वो मेरे, मैंने एक उनकी बास्केट बनाई है, उन्हें अपने पर्स में ले लेती हूँ। इमिग्रेशन, जैसे हम एयरपोर्ट वगैरह पे जाते हैं तो इमिग्रेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं आती है, क्योंकि आप जब रशिया जाते हैं या आप आगे बाली वगैरह जाते हैं तो वहाँ पर तो लोग अपने साथ की सीट जो है कानू जी के लिए रिज़र्व करा के लेकर जाते हैं प्लेन्स में। पर मेरे लड्डू गोपाल बहुत छोटे हैं, वो विदाउट टिकट ही हर जगह की सैर कर लेते हैं। तो अब मैं आशा करती हूँ भाइयों और बहनों, आपके सभी सवालों के जवाब आपको मिल गए होंगे। केवल इस चीज़ को ये देखें और अगर आपको डेली मैं कहूँगी थोड़ा जल्दी उठा के सिर्फ उन्हें स्नान करा दीजिए और भोजन का और उनकी सेवा की कोई चिंता नहीं है। कपड़े वगैरह सब आपको बाज़ार से मिले हुए ले सिले सिलाए मिल जाते हैं। तो आप केवल ये सोचिए कि आपके घर में एक छोटा नन्हा बालक आया है, अपने आप ही सेवा होती चली जाएगी। एक बार मन में भाव उठाकर देखिए, आपको कभी कोई परेशानी नहीं आएगी। मुझे लगता है कि अपने आप ही बनते जाते हैं रास्ते। और महिलाओं के लिए कि वो सेवा कैसे करें, या आगे जब हम मासिक धर्म में होते हैं तब उस समय पर हमें सेवा करनी होती है, तब हम सेवा कैसे करें, तो उसके लिए मैं एक अलग से आपके लिए वीडियो बना दूंगी ताकि आपको संपूर्ण जानकारी जो है उस वीडियो में ए से लेकर जेड तक मिल जाए। और भी कोई क्वेश्चंस हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। तो आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए मैं आशा करती हूँ आज का ये वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी मेरे भाइयों बहनों का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। जय माता दी दोस्तों।